नमस्कार मेरे विद्ध्यार्तियों एक नई आशा के साथ और एक नई उम्मीद के साथ मैं आपकी हिंदी विशय की हिंदी अध्यापिका आपका हिंदी की एक अक्षा में हार दे स्वागत करती हूँ विद्ध्यार्तियों आज हम कख्षा चौथी में भाशा माधूरी से पाटती चौथा मित्रता का अध्यन करने वाले हैं पाट मित्रता में हमने जहां अध्यन किया था कि एक सुन्दर्वन है जहां पर एक आम का पुराना पेड़ है और उस पेड़ पर एक कोईल रहती है जिसका नाम क्या है सलोनी और उसी पेड़ के पास एक हीरन भी घास चरने को आता है दोनों में अच्छी मित्रता हो जाती थी क्योंकि सलोनी हीरन को आम देती थी और उसके बदले में हीरन उसे अपने पीट पर सवारी कराता था लेकिन अचानक लोमडी की नजर उस हीरन पर पढ़ जाती लोमडी को देखकर हीरन के मुँँ में पानी आ जाता है लालच आ जाता है कि इसका मास तो बड़ा ही बहुत ही स्वादिष्ट होगा तब लोमडी हीरन को अपने जान में फसाना चाहती और कहती है कि मुझे एक बहुत बड़े हरे घांस के मैंदान का पता है और मैं भी महारोज जाती हूँ तुम भी मेरे साथ चला करो हीरक कहता है नहीं नहीं तब लोमडी कहती है मुझसे डरो नहीं हीरक मैं तो अभी बूडी हो चुकी और मैं मास भी नहीं चबा सकती लोमडी उसे काफी समझाने का प्रयास करती है अब हीरक को लोमडी पर विश्वास हो जाता है यह सारा नजारा जो है आम के पेड़ पर बैठी में कोयल देखती है और कोयल जो है लोमडी के दिल की बात भाप चाती है अब हीरक रोच लोमडी के साथ उस मैदान में घास खाने जाता है एक दिन उस मैदान में शिकारी जो पशो को पकड़ते हैं पकड़ने के लिए जाल बिछाते हैं आप जाल बिछाते हैं लोमडी उन्हें जाल बिछाता हुआ देखती है अब लोमडी सोचती है कि इस जाल में अगर हीरक फस गया तो मुझे उसका मास खाने को मिलेगा अब हीरक को फसाने की योजना बनाती है लोमडी आगे लोमडी जो है आम के पेड़ के पास गई और हीरक को अब बहला फुसला कर पड़े प्यार से उस घास वाले मैदान में जहां पर शिकारियों ने जाल बिछाया हुआ था वहां ले गई जैसे ही हीरक महा पहुचता है और अपना पैर रोगता है वह जाल में फस जाता है अब उसे लोमडी पर तनिक भी विश्वास या भरोसा नहीं रहा हीरक लोमडी से कहता है कि तुम अपने दातों से जाल काट दो तब लोमडी कहती है मेरे दात जो है तूट गए है लोमडी ने बहाना बनाया क्योंकि उसे तो हीरक को खाना था लेकिन हीरक की या हीरक का जो मित्र या हीरक की मित्र कोयल सलूनी जानती थी कि लोमडी बहुत चालाख है वह पहले से ही अपने अन्य कोयलों को इस बारे में जानकारी देकर रखती है कि लोमडी जो है हिरक को अपना शिकार बनाना चाहती है अपना भूजन बनाना चाहती है वह बराबर नजर रखती थी और आज वह समय आ गया था जैसे ही लोमडी हिरक पर हमला करना चाहती वैसे ही कहीं कोयल लोमडी पर तूट पड़ती है और उसे अपनी चोस से बुरी तरह से घायल कर देती है और लोमडी वहां से अपनी जान बचा कर भाग जाती है दरसल सलोनी ने सब कुछ देख लिया था वह सबी कोईलों को बुला कर भी लाई थी अब समस्या थी कि हीरन हीरक को जाल से कैसे बाहर निकाले बहुत मुश्किल थी तब सलोनी एक उपाए सुझाती है उसने हीरक से कहा तुम अभी जाल में इसी तरह पड़ी रहो लेकिन जब मैं सुभा मधूर आवाज में गाने लगूंगी मेरा गाना सुनकर तुम अपनी आखे बंद कर देना और पेट फुला कर जमीन पर लेट जाना जब सुझारी आएंगे तो तुम्हे इस अबस्ता में देखेंगे तो तुम्हे मरा समझ कर उठा मरा समझ कर जाल उठाने की कोशिश करेंगे जैसे ही जाल उठेगा तुम बासे भाग जाना अब सबेरा हुआ हीरक को जाल में फसा लेकर शिकारी बहुत प्रसंद न होते लेकिन पेट फुला हुआ देखकर वहां सोचते हैं कि या तो मर गया है लगता कोयल भी देखती शिकारी आ गया तो वह वैसे ही गीत गाना शुरू कर देती है जैसे कि हीरक को बताया गया था जैसे ही शिकारी जाल उठाते हैं हीरक जाल से बुक्त होकर तुरंट वहां से भाग जाता है और शिकारी देखते रह जाते हैं अब हीरक को बहुत पश्यताप हो रहा था पच्छतावा हो रहा था कि उसने अपनी मित्र सलोनी कोयल की बात नहीं मानी अभीरक कहता है सलोनी मित्र तुमारे बार-बार चतावनी देने पर भी मैं लोमडी की धूरतता में चाला की में आ गया उसकी धूरतता या चाला की नहीं समझ पाया मुझे ख्षमा कर दो माख कर दो तुमने सच्चे मित्र की तरह मित्रता निभाई सलोनी फिर अपनी मधूर मीठी आवाज में कूकने लगी विध्यारतियो इस पार्ट से हमें यहीं सीख मिलती है कि जो हमारे सच्चे मित्र होते हैं वहां बुरे समय में हमेशा हमारा साथ देते हैं हमें सही दिशा दिखाते हैं तो सच्चा मित्र वही होता है जो हमें पक पक पर हमारा साथ देते हैं आशा करती हूँ यहां पार्ट आपकी समझ में अवश्या आया होगा आईए अब जल्बी से कॉप्य और पेन लेकर आईए और इकरे हां पार्ट लिखिए प्रश्न पहला सलोनी कहा रहती थी इसका आब उत्तर लिखेंगे सलोनी सुंदरवन में रहती थी हीरक हीरन घास चरने कहा जाता था हीरक हीरन घास चरने आम के पेड के पास जाता था लोमडी ने हीरन को अपने साथ चलने को क्यों कहा सलोनी कोयल ने हीरक हीरन को जाल से आजाद होने की क्या तर्किब बताई कि जब शिकारी आएंगे तुम्हें गाने लगूंगी तब तुम अपना पेट सुदा लेना और जमिन पर लेट जाना और जैसे ही शिकारी तुम्हें मरा हुआ समझेंगे जब चाल उठाएंगे तुम तुम्हें वाह से भाग जाना लिख्याती हो आशा करती हो आपको यह पाट अवश्य समझ में आए अब एक नए पाट के साथ मैं आपसे तुम्हा मिलने आओँ अच्छा बच्चो अब मैं चैगते हूं धन्यवाद